तो चलिए मेरे सामने एक सीरीज़ है और इस सीरीज़ को हम यहाँ पर सोल्व करेंगे। तो इस सीरीज़ में हमको करना क्या है, किसी भी नंबर की वन से लेकर एन पावर तक सम कराना है। जैसे कि मैं आपको एन की वैल्यू फाइव दे दूँ और एक्स की वैल्यू टू दे दूँ, तो टू की पावर वन प्लस टू की पावर टू, ऐसे करते करते टू की पावर फाइव तक सम कराना है। तो एक्स और एन की वैल्यू हम यूज़र से इनपुट ले लेंगे और चलिए इसको सोल्व करते हैं। तो जब यूज़र से इनपुट लेने का सवाल उठता है तो हमको अपनी स्कैनर क्लास को इम्पोर्ट कराना होगा, ठीक है। अब स्कैनर क्लास को हमने इंपोर्ट करा लिया है। अब हम क्या बनाएंगे, एक मेथड बना लेते हैं, इंस्टेंस मेथड बना लेते हैं और इसका रिटर्न टाइप हम इंट रख लेते हैं और ये सम करने वाला है इस सीरीज़ का। अब इसको क्या क्या चाहिएगा, एक तो x की वैल्यू चाहिएगी और एक n की वैल्यू चाहिएगी, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इसको दो पैरामीटर्स पास करा देता हूँ, int x comma int n। तो यहाँ पर अब मैं क्या करता हूँ, एक वेरिएबल डिक्लेयर करता हूँ सम नाम से और इसकी वैल्यू मैं जीरो कर देता हूँ। और अब आप मुझको ये बताइए कि वन से लेकर एन तक जाना है तो हम for loop का इस्तेमाल यहाँ पर करने वाले हैं। आई की वैल्यू वन से लेकर हम जो है एन की वैल्यू तक ले जाने वाले हैं। तो किससे लेस देन और इक्वल टू का हम यहाँ पर यूज़ करेंगे, क्योंकि इससे ही कम या बराबर होने वाली है। और आई की वैल्यू को हमको एक एक से बढ़ाना है, जैसे कि आप देख रहे हैं एक दो तीन चार पाँच और एन तक जाना है। फिर क्या करना है, जो सम वेरिएबल है हम क्या करा देते हैं, sum plus equal to x की पावर आई है ना। एक्स की पावर आई को तो हमको बार बार प्लस कराना है सम के अंदर, जैसे कि सम के अंदर जीरो, फिर उसमें हम प्लस कराएंगे एक्स की पावर वन, फिर उसमें हम प्लस कराएंगे एक्स की पावर टू, और आई की वैल्यू बदलती रहेगी, इसीलिए वन टू थ्री फोर ये तो सब आई के अंदर स्टोर होने वाला है। तो एक्स की पावर हम आई लिख सकते हैं। तो x की पावर i हम कैसे लिख सकते हैं, तो मैथ डॉट पावर का इस्तेमाल हम यहाँ पर कर सकते हैं, जो कि हमको इसकी पावर निकाल के दे देगा x की और i की। अब आप मुझको एक बात बताइए, जो मैथ डॉट पाव फंक्शन है ये किस का मतलब क्या, किस वैल्यू जो वैल्यू रिटर्न करता है उसका डेटा टाइप क्या होता है, तो वो डबल में रिटर्न करता है। और आप देखिए किस डेटा टाइप के अंदर स्टोर करा रहे हैं, आप इंट के अंदर स्टोर करा रहे हैं, तो आप इसका फोर्स्ड कन्वर्जन करा सकते हैं इंट के अंदर, जिससे कि ये वैल्यू फिर इंट में कन्वर्ट हो जाएगी और फिर प्लस कर दिया जाएगा। अब आप देखिए मैंने इसको रिटर्न टाइप मेथड बनाया, इसीलिए रिटर्न करा देते हैं इससे सम की वैल्यू, ठीक है। अब हम अपना यहाँ पर मेन मेथड बनाते हैं, पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, और क्या करते हैं, स्कैनर क्लास का ऑब्जेक्ट बना लेते हैं सिस्टम डॉट इन स्ट्रीम की मदद से। फिर हम क्या करते हैं, यहाँ पर यूज़र को कहते हैं कि आप इनपुट करिए जो है x की वैल्यू और फिर n की वैल्यू इनपुट कराएंगे, एंटर वैल्यू ऑफ x, ठीक है। X की वैल्यू हम इनपुट कराने वाले हैं और इसको ले लेते हैं एक वेरिएबल x नाम से ले लेते हैं, ठीक है। अब आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पर भी मैंने x डिफाइन कर दिया, यहाँ पर भी, तो जो ये x है ये सिर्फ इसका जो स्कोप है वो इस जो एक कर्ली ब्रेसिस है ना, ये मेथड है, जहाँ पर ये मेथड है, इस मेथड के अंदर अंदर सिर्फ x है, ठीक है। उससे बाहर इसको नहीं पता कि कौन x है, ठीक है। इसलिए मैं यहाँ पर भी इसको x बना लेता हूँ एक वेरिएबल। वैसे नाम कुछ भी रख सकते हैं आप, और कुछ नाम भी ले लेते हैं। और S C dot next int यानी कि इससे मैं इनपुट ले लेता हूँ। फिर क्या, अब यहाँ पर मुझको n की वैल्यू भी लेनी है, तो मैं यहाँ पर यूज़र को दिखा देता हूँ कि भाई आप n की वैल्यू भी एंटर करा दीजिए। तो एक और वेरिएबल मैं यहाँ पर ले लेता हूँ int n equal to S C dot next int. अब यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, अपने मेथड को कॉल करा देता हूँ। तो वो इंस्टेंस मेथड है, इसीलिए मुझको इसका क्या है, एक ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा। सीरीज जीरो वन और ओ भी रख लेता हूँ मैं इसका नाम equal to new series zero one, ठीक है। ये मैंने ऑब्जेक्ट बना लिया इसका, और ऑब्जेक्ट से हम उस मेथड को अब कॉल करेंगे। तो सम नाम है और इसको दो जो है आर्ग्यूमेंट्स चाहिएगी, तो एक x पास करा देते हैं और एक n, क्योंकि x और n के अंदर ही हमने वे वैल्यूज़ स्टोर कराई है जो यूज़र ने एंटर करी है, ठीक है। और फिर जो है इसको हम प्रिंट करा देते हैं, क्योंकि ये क्या करेगा, रिटर्न करेगा कुछ वैल्यू। अब या तो उसको किसी वेरिएबल के अंदर स्टोर कराइए तब प्रिंट कराइए, आप डायरेक्ट भी प्रिंट करा सकते हैं। तो यहाँ पर लिख देते हैं हम सम इज़, ठीक है, और इसको कंकेटिनेट कर देते हैं। और क्या करते हैं, अपने मेन मेथड को बंद कर देते हैं और क्लास हमारी बंद है ही, और इसको कंपाइल करते हैं। तो ये देखिए हमारी क्लास कंपाइल हो चुकी है, एक बार इसको देख लेते हैं। तो x की यहाँ पर जो है मैं x की वैल्यू टू डाल देता हूँ और n की वैल्यू सपोज करिए मैं थ्री डाल देता हूँ, ठीक है। तो देखिए टू की पावर वन टू प्लस टू की पावर टू यानी कि फोर, फोर प्लस टू सिक्स हो जाएगा, और टू की पावर थ्री होता है एट, तो एट प्लस सिक्स फोर्टीन। तो आपका आंसर बिल्कुल सही आ रहा है। तो आप इस टाइप से इस सीरीज़ को कर सकते थे।